नमस्कार किसान भाईयों, सीजी किसान टीवी यूटूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है मैं हूँ आपका अपना किसान दोस्त हुकेस पैधान और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं FMC कमपनी की बेनीविया इंसेक्टी साइट के बारे में संपूर्ण जानकारी बताने वाले हैं आप लोगों को बेनीविया इंसेक्टी साइट की क्रॉप इस्प्रे के बारे में इंसेक्ट टार्गेट के बारे में केमिकल एन फार्मूलेशन के बारे में इसकी मोड अप एक्सन याने कार्य करने का तरीका क्या है इसकी recommended doge क्या है इसकी packing and price क्या है इसका result time या residual activity कितने दिनों का होता है इसका ran fast net क्या है और अंत में benivia insecticide के बारे में एक खास बात भी बताने वाले हैं इसलिए 100% सही और 60 जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें बट उससे पहले आप लोगों से एक छोटा स रिक्वेस्ट है यदि अभी तक आप लोगोंने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं क्या है तो अभी सस्क्राइब करके बैल एकन को भी प्रेस कर दीजिए क्योंकि आप सभी लोगों को पता है हम खेती किसानी से संबंधित इसी तरह के quality वीडियो लाते रहते हैं तो किसान चलिए शुरू करते हैं किसान भाईयों FMC कंपनी का बेनी विया इंसेक्टी साइट यह जो आता है यह एक सिस्टेमिक प्लस ट्रांस लेमिनार एक्षन वाला किड्नासक है जिसे की स्प्रे करते ही यह अंतर प्रवावी कार्य प्रणाली द्वारा पोधों के अंदर कोशिक काव में जाकर इंसेक्ट को मारता है और ट्रांस लेमिनार एक्षन होने के कारांड यह पत्यों पर पड़ते ही नीचे की तरफ आसानी से फैल जाता है इसी के साथ इसमें जायलम एक्षन होने के कारांड यह पोधे के नीचे से उपर की और जा सकता है बात करें इसकी केमिक जर फार्म में आता है और यह ग्रूप 28 का इंसेक्टी साइट है किसान भाईयों अब बात करें इसकी क्रोप इस्प्रे की तो FMC कमपनी की बेनीविया इंसेक्टी साइट को लगभग सभी प्रकार की सब्जी वर्ग्यों फसलों पर इस्प्रे कर सकते हैं फिर भी मुख्य किसान भाईयों बेनीविया इंसेक्टी साइट परियावरन के लिए सुरक्षित है और इसको गोल बनाकर तुरंत ही इस्प्रे करना चाहिए इसी के साथ इसमें इस्टिकर या चिप को मिलाने की जरूरत नहीं होती है क्योंकि इसमें पहले से ही कमपनी द्वारा सिलिकोन च बेनीविया इंसेक्टी साइट का केमिकल एंड फार्मूलेशन साय एंत्रा नील प्रोल या ग्रूप 28 का केमिकल है जो की एक फसल में दो बार से अधिक स्प्रे करने पर इसका रिजल्ट आना बंद हो जाता है किसान भाईयों अब बात करते हैं इंसेक्ट टार्गेट की त बेनीविया इंसेक्टी साइट या साय एंत्रा नील प्रोल या मुख्य रूप से बोल वर्म, पिंग वर्म, गुलाबी सुंडी, फल चेदक, तना चेदक, कटरपिलर, आर्मी वर्म को कंट्रोल करता है इसके साथ एफिट, जेसीट, थ्रीप्स, लीफ हापर को भी कंट्रो वाले कीटों को प्रभावी ढंग से नियंत्रन करता है यह लगभग सभी प्रकार की फसलों में सभी कीटों को आसानी से नियंत्रन कर लेता है किसान भाईयों बात करें इसकी मोड अब एक्सन यान बेनिविया इंसेक्टिसाइड का कार्य करने का तरीका क्या है तो benivia insecticide कीटों को संपरक से और कीटों की मुँ से अंदर जाता है और कीटों की इस नायू में से केलसियम को कम करके कीटों को पैरालाइस कर देता है जिससे की कीटों की मृत्यू हो जाती है इसी के साद benivia की spray के बाद 2-3 घंटे तक बारिस नहीं होनी चाहिए मतलब कि बेनीविया इंसेक्टी साइड का रेन फास्टेनेज दो घंटे का है यदि आप बेनीविया इंसेक्टी साइड को स्प्रे करते हैं स्प्रे करने के बाद दो से तिन घंटे के बाद बारिस होती है तो फिर भी आपको बेनिविया इंसेक्टी साइड का 100% रिजल मिलेगा किसान भायों अब बात करें इसकी रिकुमेंडेट डोच की तो इसे प्रती एकर 240 ml तिन सो से चार सो लिटर पानी में मिलाकर इस्प्रेप कर सकते हैं और प्रती पंप 25-30 ml 15 लिटर पानी में मिलाकर इस्प्रेप कर सकते हैं रिजल टाइम या रेसिडियल एक्टिविटी की बात करें तो बेनिविया इंसेक्टी साइड को इस्प्रे करने के बाद यह आपके फसलों पर 15 दिनों तक काम करता रहता है मतलब कि बेनिविया इंसेक्टी साइड का रेसिडियल एक्टिविटी 15 दिनों का होता है किसान भाईयों बेनिविया की पैकिंग वर कीमत बताने से पहले आज की खास बात बेनिविया एक ओबी साइड भी है मतलब कि यह अंडों को भी खत्म करता है यह एक लारबा साइड भी है मतलब कि यह सभी प्रकार की इल्लियों को भी खत्म करता है और सबसे अच्छी बाद यह एक एडल्ट साइड भी है मतलब कि जो प्रोण अवस्था वाली कीटे होती है जिन्हें मानना सबसे मुस्किल होता है उन्हें भी यह आसानी से मार देता है तो किसान भाईयों जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए चैनल पर नए है तो सस्क्राइब कीजिए अब बात करते हैं इसकी पैकिंग वा कीमत की तो यहाँ आपको 90 ml, 180 ml, 240 ml के पैकिंग में मिल जाएगा वही इसकी कीमत की बात करें तो 90 ml, 910 रुपया, 180 ml, 1725 रुपये और 240 ml का जो पैकिंग है यहाँ 2200 रुपय के संथिंग में मिल जाता है इसकी कीमत पर अलग अलग राजियों पर 5% तक कम या जörभाज जादा हो सकती है यहाँ आपके तरफ कितने प्राइस पर अबलेबल है हमें कमेंट बाक्स पर ज़रूर बताएगा तो किसान भाईयों आज की जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट बाक्स पर जरूर बताएगा जानकारी अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक जरूर किजिएगा आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहीन जैजवान जैकिसान